अलो एवरिवान दिस इस निलेश कुमार गुपता एंड यू आर वाचिंग एंजी फिजिक्स क्लासेश शुरुबात करते हैं पिछले टन पे हम लोगों ने पढ़ा था चुम्ब की दिद्रुव से आप क्या समझते हैं चुम्ब की दिद्रुवागून का सूत्र क्या है यह सारी काफी सारी बाते हम लोगों ने पढ़ी थी आज उसी कड़ी में हम लोग आखे बढ़ रहे हैं अगला क्वेश्चन हमसे खेह रहा है कि हमारे पास एक चुम्बक है यह चुम्बक भी चलो बात की बात है अगले प्रश्ण पर दो मिनिट बाद आएंगे पहले मुझे एक बात बताओ कोई भी चुम्बक यह पतार्त जब चुम्बक के दवस्था में होता है यानि उसमें चुम्बक के लक्षण होते है तो इसके अंदर जो छोटे-चोटे अनु चुम्बक होती है वो कैसे व्यवस्तित होते हैं सीधी श्रंखला में व्यवस्तित होते हैं यह बात आप अब सब लोग जानते हैं अच्छे से ऐसे व्यवस्तित होते है समयने की कोशिश करना चूतियों की तरह रियक्ट मत करना यह यह उत्तरी दक्षण ईत्तरी दक्षण एसे ही होते हैं द्रव एक आनिये यह सब एक दूसरे से बंदे हुए यह बोल वी यह यह चार रह गए अकेले तो इन्होंने मिल गए यह दच्छनी द्रव का निर्मान कर दिया यह रह गए अकेले इन्होंने यह उत्री द्रव का निर्मान कर दिया सही बोल रहा हूं यह बाते हम लोग जानते हैं बता चुका हूं एक गर में चार लट हैं चार लट मकलब समझते हूं चार लोग हैं लडने वाले ठीक है तो चार भाई थे जो अच्छी हुस्ट पुस्ट थे लडने में सक्षम है उस घर की कुछ न कुछ प्रबलता होगी ताकत होगी दो भाईया निवट गए तो ताकत प्रबलता आधी रह गई मानते हो इस बात को सभी को सीन क्लियर रहिए अगर ये बात आपको समझ में आती है तो गौर से देखिएगा वो कह रहा है एक चुम्बक है वो कह रहा है एक चुम्बक है और इस चुम्बक का चुम्बक की आगून कैपिटल है में और दृप्रबलता इस स्मॉल है में इस चुम्बक की अब वो कह रहा है कि भैया इस चुम्बक को मैंने काट दिया दो तरीके कह रहा है काटने के पहले केस में कह रहा है कि मैंने ये जो चुम्बक है अभी कोई कुछ उतार ना मत है न ये जो चुम्बक है मैंने उसे उसकी लंबाई की अनुदिस काटा है दो बरावर भागों में ऐसे है और दूसरे केस में मुझसे कह रहा है कि मैंने उसे जो काटा है वो लंबाई के लंबवत काटा है यानि कैसे काटा है समझ मैं आरी है कहानी है ना और जब ऐसे काट रहे हैं तो चुमबगी आगून कितना हो जाएगा दूपरवलता कितनी हो जाएगी ऐसा मुझसे पूछ रहा है कहानी समझ मैं आरी है तो क्वेस्चन तो अव्याल आएंगे क्वेस्चन पर हलाल मैं यहाँ जो कॉंसेप्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूँ उस पर ध्यान देना यह समय ने पना दिया चुमबक वुमबक सब बढ़िया है जा मैं क्या दुरूफ दिख रहे है तुम्हें नहीं यह तो इसकी बात कर रहा हूँ चार दुरूफ दिखाई दे रहे हैं इसके आसपास लोहा लंगण रखा है तो यह सिख दुरूफ मिलके जिन्हें खेंचेंगे खेंचेंगे इस दुरूफ की दुरूफ परवलता कितनी है स्मॉल है मैंने बताया था गर में चार लट्थ है चार भाईया है तो उस घर की कुछ नो कुछ ताकत होगी दो भाईया निवड़ जांगे तो ताकत अब वो नो के रहो है यह जो पूरे चारो दुरूफ मिलाके इनकी दुरूफ परवलता है मैं अब जा चुमबक है नो काट दूँ तो दुरूफ परवलता किते कर रह जागी आधी समझ गए यह नहीं अगर इस चुमबक को मैं ऐसे काट दू तो दुरूफ परवलता आधी रह जाएगी जामे जामे दुरूफ परवलता किते कर रह जागी कमीनो जामे आधी क्यों रह जागी अगर ऐसे कटेगो तो दुरूफ तो सिक चार के चार ही रहे जो बात समझा रहा हूं समझने की कोशिश कर पा रहे हैं आप लोग जब मैंने इसको इस चुम्बक को इसकी लंबाई के अनुदिस काटा तो दुरुप्रवलता और ऐसे काटा तो नहीं बदलेगी जो बोला समझ में आया है रामायन इतनी आ गई तो चलो फिर मैं इस प्रश्ण पे आता हूं प्रश्ण को दुबारा देखते हैं और ध्यान से समझते हैं हम लोग ठीक है पहले आप लोग देख लीजिएगा उसके बाद उतारिएगा ठीक है ना ये काहनी मैंने आपको डिटेल में समझा दी पूरी काहनी क्या है क्लियर अब आप गौर से देखिए प्रश्ण पे आते हैं हम वो कह रहा है कि ये एक चुम्बक है ये मैंने बढ़िया चुम्बक बना दिया और उसने दे रखा है ये कह रहा है कि ये जो चुम्बक है सकना है न उसकी दुरुप्र बलता है m और इसका चुम्बक यागून है क्हानी समझ में आ रही है चुम्बक की लंबाई भंबाई उसने कुछ नहीं दी तो मैं मानता हूं कि चुम्बक की लंबाई हमं लोग जो मानते हैं वो कितनी यहापए दो प्रश्ण दी talk पहले प्रश्ण में कह रहा है कि जब चुम्बक को उसकी लंबाई के अनुदिस काटा जाता है अब मैं इसे काट रहा हूँ इस चुम्बक को मैंने उसकी लंबाई के अनुदिस काट दिया ऐसे समझ गए? तो कह रहा है अब ये दो टुकडे हो गए तो किसी एक टुकड़े की में दुरुप्रबलता बताओं था समझ गए और चुम्ब की आगुण बताओं यह प्रश्ण जब मैंने ऐसे काटा है तो दुरुप्रबलता कितनी हो जाएगी बता चुका हूँ अभी बोला वहीया M' बराबर M by 2 पहले बाली दुरुप्रबलता की आधी रह जाएगी अब मुझे नया चुम्ब की आगूर भी निकान ला है नया चुम्ब की आगूर निकान ले के लिए मैंने या क्या सूत्र लगा दिया मैं तो जादा जानता नहीं हूँ Capital M बराबर Small M into 2L होता है तो M' is equal to Clear? नया चुम्ब की आगूर निकालूँगा तो दुरुप्रबलता बोलो Into लंबाई जब ऐसे काटा है तो लंबाई बदलेगी क्या? वो ही रहेगी Step समझ में आया M' बराबर 2L तो M' बराबर M into 2L तो Capital M by 2 समझ में नहीं आयी होगी यानि कहने का तात पर यह है कि जब चुम्ब को उसकी लंबाई के अनुदिश काटा जाता है तो उसकी दुरुप्रबलता भी आधी हो जाएगी और उसका चुम्ब की आगूर भी आधा हो जाएगा इतनी बात समझ में आईए आप सभी को उतारना मत कोई भी अभी क्लियर है यहां तक किसी को कोई परेशा नहीं अब मैं दूसरा केस कर रहा हूँ क्लियर दूसरे केस को समझने के लिए चलो ठीक है बना रहा है दूसरे गेस कर रहा हूँ, दूसरे गेस में चुम्बक को कैसे काट रहा है यानि मैंने यहसे चितर बना दिया, यह चुम्बक हो गई अपनी ठीक है यह चुम्बक की लंबाई हो गई अपनी कितनी 2L दूपरवलता है Small M है चुम्बक की आगून Capital M है Capital M वरावर Small M into two L Clear Regime नज़र आ रहा है यदो चुम्बक को असकी लंबाई के लंबवत काटा जा रहा है कैसे काटा जा रहा है लंबाई के लंबवत काटा जा रहा है तो आपको समझ में आ रही है कैसे काटा गया होगा इसको ये काटा गया है ऐसे एसे करके, तो कहे रहा है इसकी दुरप्रवालता बता दू और चुम्ब की आगुन बता दू बता भाय collagen दुरप्रवालता? वही रहेगी, समझ गए ना क्यों रहेगी बता चुगाँगे यारा तो है ना, नया चुम्ब की आगुन अगरहे निकानना है, आएम डेस बरावर नया चुम्ब की यह आगोन इंटू लंबाई 2L by 2 कर दूँ बोलो तो M डेस बरावर स्मॉल M डेस क्टना है M ही है तो M इंटू 2L वटे 2 कानी समझ में आई? तो आगे देखें M डेस बरावर M इंटू 2L की जगह है क्या लिख दूँ? कैपिटल एम लिख दूं तो यह क्या हो जाएगा कैपिटल एम बाई टू कानी समझ में यहां तक भूल वही है काउगे को परेशा नहीं भड़ू आगे अगर यह बाद आपको समझ में आई तो यहां पर आपने नोटिस किया जब चुम्बक को उसकी लंबाई के लंबवत का जाता जाता है तो उसकी दुरुप्रबलता वही रहेगी और चुम्बक की आगूर समझ में आई बास अभी को क्लियर है कोई दिक्कत उतार लो इसे फटाफट यहां पर इससे पहले क्या लिखोगे जब चुम्बक को उसकी लंबाई के अनुदिस काठा जाता है और ने यह क्वेशन आपको इंपोर्टेंट क्वेशन में भी दिया होगा इंपोर्टेंट है एक्जाम में बहुत आता है न तो अच्छे से करिएगा इसको देखें द्यान से वो कह रहा है कि भई एक चुम्बक है यह चुम्बक है चुम्बक में उत्तरी द्रव दक्षनी द्रव होते हैं ऐसा मैं जानता हूँ चुम्बक की लंबाई को मैं 2L मानता हूँ बोलो और कह रहा है यह चुम्बक है ना उसका चुम्बक की आगूण M है ऐसा कह रहा है है एक चुम्बक है जिसका चुम्बक की आ समी करन नमबर एग, सीन क्लियर है, अब उसका प्रश्ण ये है, वो मुझसे ये कह रहा है, कि अगर किसी चुम्बक को, जिसका चुम्बक की आगून कैपिटल है में, एक अर्दवरत के आकार में उसे मोड दिया गया है, काई के आकार में मोड दिया गया है, यानि इस चुम्बक को उसने ऐसे मोड दिया, कानी समझ में आ रही है आप लोगों को, अब ये अर्दवरत कार मार्ग में मोड गया तो ये केंद्र हो गया, और ये क्या हो गया, व्यास हो गया, और व्यास को अपन लोग तू आर बोलते हैं, बोला भईया, जो स्टेप बोला समझ में है, तो कह रहा है, अगर इस चुम्बक को मैं अर्दवरत की आकार में मोड दूँगा, तो इसका चुम्बक की आगून कितना हो जाएगा, ये प्रश्न है, प्रश्न समझ गया, सिंपल सा प्रश्न है, उसका, एम चुम्बक की आगून वाले दंड चुम्बक को, अ नीचे मुंडी कर वेते समझ में नहीं आवेगो यहां देख वेते समझ में आवेगो का नाम है हाँ प्रेंडवतिया जी ध्यान दे होगे तो ही समझ में आगो उचड़ी बूटी नाने जो गोट के प्याय देंगे तुम्हें तो चुम्ह की आगोंड कैपिटल M बराबर स्मॉल M इन्टु 2L होता है तो वही है जब ऐसे मोड़ा है तो दुरुट वहीं के वही है स्मॉल M ही रहेंगे इन्टु 2L दौनों दुरुगों के बीच की दूरी अब कितनी हो जाएगी क्या ये बात समझ में आई सिंगलेर है अच्छी बात है अब आप एक बात बताओं ये पहले कितना था टू एल था जब मैंने इसे गुमा के ये कर दिया तो ये क्या है परदी तो 2PiR पूरी होती है ये उसकी आधी है तो इसे ऐसे लिख सकता हूँ क्या कि ये जो 2L है वो बराबर हो गया 2PiR भाई 2 स्टेप समझ में आया के नहीं आया आया आ गया तू से टू काट दू बोलो भाईया पाई को नीचे ले आउंगा R का मान आ गया 2L अपॉन पाई बोलो भाईया R की जगे मैंने रख दिया 2L अपॉन पाई सिंग ले रहे सभी को तो M डेश बराबर देखो भाईया 2 अपॉन पाई तो मैंने ये रख दिया 2 अपॉन पाई ठीक है ये वाले आ गए A small M into 2L capital M के बराबर होता है ये आगे हमारा answer कानी समझ में आई ये आप लोगों को कर पाईंगे note डाउन कर लो फटा फटे से आगे बढ़ते हैं इसके बाद हमारे को दो note दे रहा है उन दोनों note के बारे में ध्यान से समझने की कोशिश करते हैं chapter 4 पढ़ाया था मैंने chapter 4 उसमें मैंने बताया था कि अगर किसी जगे धारा दक्षिना वर्त दिशा में बह रही है तो वो कौन सा द्रोग होता है अगर धारा दक्षिना वर्त दिशा में बह रही है दक्षणा वर्त यानि clockwise या anti-clockwise clockwise अगर धारा दक्षणा वर्त दिशा में बेह रही है तो वो कौन सा द्रोग होता है दक्षणी द्रोग होता है बताया था धारा अगर बामा वर्त दिशा में बेह रही है तो वो आपको याद होगा, अगर याद है तो मैंने ऐसे चित्र बनवाई थे ऐसे उत्तरी और ऐसे दक्षणी याद है? ये जो तीर के निशान है, ये तीर का निशान ये कह रहा है कि धारा ऐसे बेह रही है यह और करके समझगे ना मेरी बात को? यानि धारा है से बह रही है यहों करके, तो ये CLOQL WISE बह रही है ना, दक्षणावर दिशाम में बह रही है, तो वो दक्षणी द्रूब होगा, ये वेपृरी दिशाम में बह रही है, बामा बर दिशाम में तो ये उत्तरी द्रूब, बताया था, एक धारावाही लूप या धारावाही परिनलिका मैंने आपको बताया था चैप्टर फूर में कि धारावाही परिनलिका या धारावाही लूप काई की तरह व्यवार करता है चुम्बक की तरह व्यवार करता है इसलिए हम लोग धारावाही लूप या धारावाही परिनलका को चुम्ब की दुद्रूब भी कह सकते हैं समझ में आ रही है बात क्लियर है कोई धारावाही परिनलका को चुम्ब का जा सकता है या चुम्ब की दुद्रूब का जा सकता है बात समझ में आ रही है वही बात इस चुम्बक सदेव उत्तर दच्र दिशा में ठेहरता है ठीक है आप चुम्बक को गुमा के इदर उदर भी कर दोगे तो भी वह गुंपिर के उत्तर दच्र दिशा में आ जाएगा तो कहीं न कहीं कोई न कोई ताकत है जो उसे खीच रही अपनी तरफ और वो है प्रत्वी का प्रत्वी का भी अपना ए चुम्बकी छेतर होता है जिसकी वज़य से कोई भी चुम्बक जो आप सुतनता पूरवक लटकाते हैं वो सदेव उत्तर दच्र दिशा में ठेहरती है और प्रत्वी के चुम्बकी छेतर की जो दिशा होती है वह भौगौलिक दक्षणी द्रव उसे भॉगॉलिक उत्री द्रुव की और होती है जैसे ये दक्षणी द्रुव है और ये उत्री द्रुव है तो प्रत्वी के चुम्बगी चेतर की दिशा भॉगॉलिक दक्षणी द्रुव से भॉगॉलिक उत्री द्रुव की और होती है याद रखना है ओटी वगरा में आ स लगता है अगले नोट में यही लिखा हुआ है एक बार पढ़ लें दोनों नोटों को इसके बाद आज हमारे सामने अगला प्रश्न है एक लगू धंड चुम्बक के कारण अच्छी इस्थिती में इस्थित किसी बिंदू पर चुम्बक की चेतर की तीवरता की गणना है तो वियंजा के स्थापित कीजिए गौर से देखेगा सब लोग यह भईया मैंने चुम्बक बना दिया बोला भईया यह चुम्बक का अक्ष है यह चुम्बक का मद्ध बिंदू है O यह दूरी 2L है और यह 2L है तो यह L और यह L बोला भईया यहां तक बात समझ में आई चुकि यह जो रेखा है चुम्बक का अक्ष कहलाती है और अच्छी इस्तिती में यहाँ पर कोई बिंदू इस्तित है और कह रहा है इस बिंदू पर चुम्बगी चित्र की तीवरता की गणना है तू वेंजय के स्थापित कीजिए ओल्लाइन वालों बूर्ड पर जो लिखा है प्रॉपर दिखाई दे रहा है आपको चलिए तो वो कह रहा है यह जो एक दंड चुम्बग है क्लियर लगू दंड चुम्बग के कारण अच्छी इस्तिती में इस्तित किसी बिंदू पर चुम्ब की चित्र की तीवरता की गणना है तू वेंजय के स्थापित कीजिए मैंने मान लिया इस बिंदू पी की चुम्बक के केंद्र O से जो दूरी है Small R ठीक है अब आप बताओ इस बिंदू पी पर चुम्बग की चेत्र पैदा होने के लिए जिम्मेदार कौन हाँ का द्रहों की वजए से चुम्स की छेतर पेदा होता है तो जहां में दो probनें एक उत्तरी द्रून के कारण और 1 सब्से पहले मैंने यूरू दिया एंद्रों एन यह उत्तरी द्रू हो गया ऊत्तरी द्रून के कारण बिंदू P पर चुम्ब की चेतर की तीवरता क्लियर है भाईया भता भाईया उत्तरी दुरुगे कारण जा बिंदू P पर दिसा किती की लंग होगी जा लंग होगी समझ गए ना जा लंग क्यों होगी तो इस चुम्ब की चेतर को मैंने नाम दे दिया बिवन तो भाईया मैंने पढ़ा तो एक अकेले दुरुगे कारण किसी बिंदू पर चुम्ब की चेतर की तीवरता को सूत्र नियू जीरो अपॉन फोर पाई एम एम इस दुरुगी दुरुपर बलता हो गई अपॉन आर स्कुरर इसके कारण इस बिंदू पर निकाल ले है तो यहां से यहां तक की दूरी कितनी है यह आ रहे है और यहां से यहां तक की ल है आर प्लस ल को ले इसको स्टेप समझ में आया है भईया के नहीं आया आ रही है सब को समझ में mayor C or two अधिशाए सबक्रैया vets नंबर अधीय को एकजाम ये नहीं भी बना पाएं तो कोई धिक्कत वाली बात नहीं पर बना दे तो ज़्यादा अच्छा है यह तो उत्री दुरुव के कारण हो गया अब ऐसे ही तो एस दुरुव के कारण पूरी रामाइड नहीं लिख रहा हूं म्यू जीरो बटे चार पाई एम अपॉन आर स्क्वेर तो इसके कारण इस बिंदू पर निकालना है तो मुझे यही दूरी तो चाहिए तो मैंने क्या गया यह जो आर है पूरी इस आर में से यह एल माइनस कर दिया तो यही तो बचेगी तो क्या लिख दू मैं यहापर आर मा आई बात बोलो या अच्छी बाद इसकी दिशा कैसे आ रही है बीटू की ऐसे आ रही है पीसे एसकी दरफ नहीं यह बस है तो बिंदू पीपर जो चुम्बगी छेतर पैदा होना था वो गया पुत्री द्रों के कारण और अच्छी द्रों के कारण अब आते हैं बिंदू पी पर वरिणामी चुम्बगी छेतर की दिवता क्या करूं बही है अब सुनो इस बिंदू पर कौन से दुरुका प्रभाब जादा होगा इस देखो यह तो समझ में आ रहा होगा दिशाएं विपरी थे तो माइनस होगा तो यह तो बिंदू पी पर प्रभाब जादा किसका होगा धच्छनी द्रुका या उत्तरी द्रुका तो द्थ्चनी द्रुक के करान इस बिंदू पर दिशाएं किदर आई थी तो इसका लगा बडा कौन हुआ बिटू बडा हुआ और बिवन चुटा तो परणामी चुमगी चेतर की दीवता निकालने के लिए क्या लिखूं और चुंकि बीटू बड़ा है तुझे न्यों खेचके ले जागो तो दिश्या पी से एस की तरफ होगी परणामी की मुला वैया तो बस अब कच्छू बचो नाने अब तो mathematical calculation करनी है बीटू कितना है अपने पास में 0.4 पाई बीवन क्लियर है सीन कॉमन का आ रहा है में 0.4 पाई एम भी आ रहा है इस टेप समझ में आ रहा है आप लोगों को बोलो भी यह जने समझावेगी जरूरत है मोई चलूं आंगे आगे बढ़ दो है जने समझावेगी जरूरत है ठीक है आगे बढ़ता हूँ बी बरावर मू जीरो वटे चार पाई एम अब आप गौर से देखें यह स्क्वेर हो यह स्क्वेर तो मैं इसे ओल स्क्वेर करके स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर माइनस टूगे इस्टेप समझ में आया है यह सभी को तो बी बरावर मू जीरो वटे चार पाई एम ए माइनस बी इंटू ए प्लस बी हाँ ए स्क्वेर माइनस बी स्क्वेर और इसका होल स्क्वेर जी आर स्क्वेर प्लस की है माइनस को अंदर मल्टिप्लाई यह जागो गुणा यह जागो तो आर स्क्वेर थे आर स्क्वेर कट जांगे एल स्क्वेर थे क्यों कट रहे हैं समझ में आ रही है बात माइनस माइनस तो प्लस के 2LR और प्लस के 2LR प्लस के 4LR LR तो मैंने जे लिख दही 4 को step समझ में आ गया तो B बराबत या ही है गई μू 0 बटे 4P ठीक है small m into 2L capital M clear small m into 2L की जगे capital M आएगी बुलो भई ये सूत्र पढ़ो है के ना पढ़ो बचों का है 2R पज्जे का बचों R square minus L square का कानी समझ में आई यहां तक आगे बढ़ते हैं यदि R बढ़ा है बढ़ा है L R बहुत बढ़ा है L से इसका मतलब समझते हो और फिजिक्स में जो चीज़ें बहुत ज्यादा छोटी हो जाती हैं उसे हम लोग नगन मान लेते हैं तो यहां नगन किसको मानूँ L को तो L की जगे यहां क्या चटगा दूँ 0 तो नजारा यह हो जाएगा यह तो खतम हो गई R square का square बचेगा R square का square R से R की पापर 4 कैंसल करूँगा तो क्या आजाएगा Mu 0.4 pi 2 m upon Sine clear है Newton प्रती Ampere meter आपको याद है विद्धु छेत्र की तीवड़ता में Mu 0 upon 4 pi की जाएगे 1 upon 4 pi epsilon 0 के 2 Am जैसे हैं चुमब की आगून होता था वहाँ दुद्र वागून आता था P R q 200 की बैसो सब सेम है बिल्कुल Clear है चित्र में सभी लोग ध्यान से देखेंगे on the board चित्र में एक चुमबक दिखाया गया है जिसका मद्धिबिंदू O है हमें चुमबक के मद्धिबिंदू O से Small R दूरी पर अच्छी इस्तिती में इस्तित किसी बिंदू पर चुमबक ये चित्र की तीवरता की घंड़ना करनी है अते चित्रा नुसार Scene clear? कर पाएंगे हम लोग? आगे बढ़ जाओ पुल भईया तो देख लो बढ़ा पटे से देखो आपका हो आज के लिए परियापते कर विलते हैं Thank you everyone Have a great gift all of your guys Aaj के लिए परियापते कर विलते हैं Thank you everyone Have a great gift all of you guys झाल झाल